हाँ जी दोस्तों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूँ भाई सब बढ़िया होंगे। इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का जो सुपर एट का मैच नंबर दो खेला जाएगा यहाँ से भैया इंग्लैंड वर्सेज वेस्ट इंडीज की टीम्स के बीच में। डिटेल में इस मैच को कवर करूंगा दोस्तों, वीडियो कंप्लीट देखना। एक बार फिर से रिपीट कर रहा हूं भाई, सुपर एट का मैच नंबर दो खेला जाएगा इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज की टीम के बीच में। इस मैच में आप लोग किस प्रकार अपना ग्यारह प्लेयर का टीम सिलेक्शन करोगे, किस प्लेयर को अपनी टीम में कैप्टनशिप पे रखोगे, किसको वाइस कैप्टनशिप पे रखोगे, ये चीजें रहेंगी ना वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी स्पेशली इस मैच में। इस मैच में क्यों इंपॉर्टेंट रहेगी दोस्तों, क्योंकि अगर आप लोग दोनों साइड देखोगे, चाहे वो इंग्लैंड की टीम को या फिर भैया वेस्ट इंडीज की टीम हो, दोनों टीम्स देखो काफी तगड़ी और काफी टक्कर की टीम्स है। टी ट्वेंटी के लायक दोनों टीम्स बिल्कुल बेस्ट टीम्स आपको दिखेगी। और ये मैच भी दोस्तों एक ऐसे वेन्यू पे खेला जाएगा जहां पे ऑलरेडी हमने पीछे देखा होगा तीन चार मैचेस में काफी तगड़े रन भी बने हैं, मतलब टोटली जो चीजें वो भाई बल्लेबाजों के फेवर में जा सकते। तो ये जो मैच रहेगा दोस्तों, आप लोग टी ट्वेंटी के हिसाब से मान के चलो सबसे जबरदस्त मैच आपको इस पूरे टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप का देखने को मिलने वाला है। तो किस प्रकार का यहाँ पर पिच रिपोर्ट रहेगा, मतलब बैटर्स को हेल्प रहेगी, गेंदबाजों को, तो ये चीजें आपके साथ में मैं शेयर करूंगा। फास्ट बॉलर्स इंपॉर्टेंट रहेंगे, स्पिन इंपॉर्टेंट रहेगी, हर एक चीज आपके साथ में डिटेल में कवर की जाएगी इस वीडियो के अंदर दोस्तों, तो वीडियो कंप्लीट देखना। पिच के अकॉर्डिंग कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी किसको रख सकते हो, बैटर्स को लेके चलोगे, गेंदबाजों को लेके चलोगे, या फिर भैया इस मैच में आपके लिए तीन से चार डिफरेंशियल पिक्स कौन से प्लेयर बन सकते हैं जिनका सिलेक्शन कम है, लेकिन अगर आप लोग उन प्लेयर पे थोड़ा सा रिस्क उठाओगे तो डेफिनेटली इस मैच में वो प्लेयर अच्छी परफॉर्मेंस करके भाई आपको एक तरफा विन करवा सकते हैं। तो मैं एक एक चीज डिटेल में कवर करूंगा। अगर आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करके अच्छी खासी अमाउंट विन करना चाहते हो भाई वीडियो कंप्लीट देख लेना, क्योंकि आपका टीम सिलेक्शन देखो तभी बढ़िया बनेगा जब आपको सभी प्लेयर के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। और इस वीडियो में मैं आपको सभी प्लेयर के बारे में डिटेल में सारी चीजें कवर करके दूंगा, तो वीडियो कंप्लीट देखो। उसके बाद में जो दिल करे आपका, आप लोग उस प्लेयर को अपने हिसाब से अपनी टीम में बैक कर लेना, कोई इशू नहीं है भाई, बट आपको सभी प्लेयर के बारे में इंफॉर्मेशन पता होनी चाहिए। अधूरी इंफॉर्मेशन के साथ में टीम बनाने जाओगे, एक प्लेयर भी अगर आपकी टीम में गलत सेलेक्ट हो गया तो भाई वो एक ही प्लेयर आपके जो पूरे दस प्लेयर रहेंगे ना, जो बढ़िया पिक्स आपके रहेंगे, उन सबको खराब करके चला जाएगा, ठीक है। तो वो गलती मत करना, पूरा वीडियो देखना, सभी के बारे में कंप्लीट इंफॉर्मेशन आपको मिल जाएगी। मैं फिर से रिपीट कर दूं दोस्तों, सुपर एट का ये मैच नंबर दो खेला जाएगा इंग्लैंड वर्सेस वेस्ट इंडीज की टीम्स के बीच में। बहुत ही तगड़ा मैच आपको देखने को मिलने वाला है। तो टीम सिलेक्शन स्टार्ट करें उससे पहले से आपसे छोटी सी रिक्वेस्ट रहेगी दोस्तों, सबसे पहले तो आप लोग चैनल पर नए होते हैं और सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल से जरूर से आप लोग ऑन कर लेना, आने वाले किसी भी मैचेस की वीडियोज आपको मिस नहीं करनी। वीडियो पसंद आए तो दोस्तों वीडियो को लाइक करके अपना प्यार और समर्थन जरूर बनाए रखना। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है भाई Telegram Channel को ज्वाइन करना। अगर आपने हमारे Telegram Channel को ज्वाइन नहीं किया भाई बहुत कुछ मिस करोगे, क्योंकि Telegram Channel पर आपको सारे अपडेट्स मिलेंगे, चाहे वो फाइनल टीम की बात हो या फिर बात हो दोस्तों दोनों टीम्स की क्या कुछ आपको प्लेइंग इलेवन देखने को मिलेगी, फाइनल पिच रिपोर्ट क्या रहेगी, सब कुछ आपको आफ्टर टॉस टेलीग्राम पे अपडेट किया जाएगा। तो कमेंट सेक्शन में लिंक आपको मिल जाएगा दोस्तों, सिंपली जी और सबसे पहले आप लोग Telegram Channel को ज्वाइन जरूर से कर लीजिए। यहां से बात करते हैं दोस्तों, एक बार फिर से रिपीट कर दूं भाई, इंग्लैंड और वेस्ट इंडीज के बीच में सुपर एट का मैच नंबर दो खेला जाएगा। पहले चलेंगे पिच रिपोर्ट पे, उसके बाद चलेंगे भाई टीम सेक्शन पे, ठीक है। तो सीधा मैं आपको यहां से देखो पिच रिपोर्ट पे लेके चलूंगा। सबसे पहले एक बार पिच के बारे में देखेंगे भाई किस प्रकार का विकेट आपको यहां पे देखने को मिलेगा। यहां से मैं बात करता हूं दोस्तों सबसे पहले वेन्यू की। वेन्यू की बात करें Darren Sammy national cricket stadium Saint यहां पे ग्रोस आइलेट के वेन्यू पे ये मैच खेला जाएगा। अब यहां के जो खास चीज मैं आपको समझा दूं, थोड़ा सा ध्यान से सुनना चीजें, क्योंकि ये जो पिच रहेगी ना ये काफी बड़ा रोल प्ले करेगी भाई आपके टीम सिलेक्शन के अंदर, ठीक है।
जैसा कि मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में बोला कि भाई यहाँ का जो विकेट है वो बैटर्स को हेल्प करेगा, क्यों करेगा उसका रीजन अभी आपको बता दूं। देखो इस वेन्यू पे जो पिछले दो मैच खेले गए ना, दोनों मैचेस में जो फर्स्ट बल्लेबाजी टीम रही है उसने भाई 200 प्लस रन करे हैं। चाहे आप लोग लास्ट मैच उठा के देख लो या फिर उससे पहले वाला मैच देख लेना, जो श्रीलंका वर्सेज शायद यहाँ पे अदर टीम्स कौन सी थी मुझे एक्चुअल में याद नहीं है, लेकिन दो प्लस रन वहां पे श्रीलंकन टीम ने करे थे फर्स्ट बल्लेबाजी में, और लास्ट मैच में भी यहाँ पे दो प्लस रन हुए जो कि वेस्ट इंडीज के वेस्ट इंडीज की टीम ने स्कोर किया था, जो कि अफगानिस्तान के साथ में मैच था, ठीक है। तो पिछले दोनों मैचेस में 200 प्लस रन इस वेन्यू पे बने। प्लस अगर तीसरे मैच की बात करूं जो कि ऑस्ट्रेलिया और स्कॉटलैंड के बीच में मैच था, वहां पे भी स्कॉटलैंड की टीम ने 180 करे थे फर्स्ट बल्लेबाजी में, और ऑस्ट्रेलियन जो टीम थी दोस्तों वो एक सौ छियासी रन बना के इस टारगेट को चेज करके गई थी। मतलब पिछले तीन मैच उठा के देख लो भाई, टी ट्वेंटी के लायक ये विकेट जरूर देखने को मिला। इस पूरे वर्ल्ड कप में काफी खराब विकेट थे, लेकिन ये एकमात्र विकेट है जहां पे बढ़िया और तगड़े रन हमने बनते हुए देखे हैं। और ये जो दो टीम्स है वेस्ट इंडीज की और इंग्लैंड की, दोनों भाई टी ट्वेंटी की तगड़ी और माहिर टीम्स आपको दिखेगी, तो डेफिनेटली आप लोग इस मैच में एक बड़े स्कोर के एक्सपेक्टेशंस करके जरूर चलोगे। मतलब ओवरऑल मैं ये कह सकता हूं कि भाई जरूर आपको यहाँ पे एक बैटिंग सरफेस देखने को मिल जाएगा। यहां से बात करें अच्छा विकेट हो सकता है तेज गेंदबाजों के लिए, क्योंकि स्पिन के लिए चीजें उतनी ज्यादा फेवरेबल यहाँ पे आपको देखने को नहीं मिलेगी। अब फेवरेबल का मतलब ये नहीं है कि भाई बिल्कुल स्पिन को सपोर्ट नहीं है। देखो स्पिन गेंदबाजी विकेट निकाल सकती है, क्यों नहीं निकाल सकती भाई? क्योंकि विकेट में आपको टर्न जैसी चीजें तो नहीं दिखेगी। अब विकेट मिल सकते हैं अगर कोई प्लेयर बड़ी हिटिंग करने जाएगा स्पिनर के पीछे तो डेफिनेटली विकेट भी आ सकते हैं। वेदर की बात करें, बढ़िया मौसम है, आपको कंप्लीट बीस ओवर का मैच देखने को मिल सकता है। रेन के यहाँ पे जो चांसेस है वो काफी कम होने वाले या फिर ना के इक्वल रहेंगे, ठीक है। अगर एवरेज स्कोर की बात करूं पिछले पांच टी ट्वेंटी का एक सौ सत्तानवे है, एक सौ सत्तानवे मैच किसी भी टी ट्वेंटी मैच में बहुत बड़ा स्कोर है, और वो भी भाई टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप जैसे बड़े टूर्नामेंट के अंदर, ठीक है। और आप लोग अब समझ पाओगे क्लियर कि भाई बैटिंग सरफेस यहाँ पे क्यों रहेगा। अगर किसी टीम ने यहाँ पे एक सौ साठ एक सौ सत्तर से कम स्कोर किया ना फर्स्ट बल्लेबाजी, भाई देखो चेंज करने वाली टीम चेंजिंग करके इजिली निकल जाएगी। कम से कम एक सौ पिचहत्तर एक सौ अस्सी रन यहाँ पे करने जरूर पड़ेंगे। विकेट तो आप लोग छोड़ दो, फिलहाल आपको इसके ऊपर ज्यादा फोकस नहीं करना है। हेड टू हेड की बात करते हैं, दोनों टीम्स के बीच में पिछले पांच साल में चौदह मैचेस हुए, आठ इंग्लैंड ने वोन करे, वेस्ट इंडीज ने छह वोन करे। दोनों तगड़ी टीम से भाई एक दूसरे को कड़ी टक्कर यहां पे जरूर मिलेगी। पिछले पांच मैच की फॉर्म देखें, इंग्लैंड ने अपने तीन मैच वोन करे, जबकि वेस्ट इंडीज अपने पिछले पांचों टी ट्वेंटी मैचेस वोन करके आई है। जबरदस्त फॉर्म में है। और वर्ल्ड कप की अगर मैं बात करूं, जब यहां पे भैया जो प्रैक्टिस मैचेस खेले गए थे, वार्म मैचेस, वहां पे भी वेस्ट इंडीज की टीम ने अगेंस्ट ऑस्ट्रेलिया दो सौ सैंतालीस के समथिंग रन करे थे। तो वेस्ट इंडीज को हल्के में मत लेना बॉस। हालांकि इंग्लैंड की जो टीम है इनकी रिसेंट फॉर्म जो रही है वो फिलहाल थोड़ी सी खराब ही है, लेकिन किसी ना पड़ गिर के किसी भी तरीके से भाई ये क्वालिफाई करके एटलीस्ट यहाँ पे आ चुके हैं और अब ये बाकी टीम्स को कड़ी टक्कर जरूर देगी, ठीक है। तो विकेट के बारे में मोटी मोटी चीजें फिर से रिपीट कर दूं दोस्तों, यहाँ का जो विकेट है वो बल्लेबाजों को हेल्प करेगा। एक सौ सत्तर कम से कम इस विकेट पे करना पड़ेगा फर्स्ट बल्लेबाजी टीम को, अदरवाइज कम स्कोर बनेगा, चेजिंग टीम चेज करके निकल जाएगी। बैटिंग सरफेस है, फुल्ली आपको बैटर्स को हेल्प दिखेगी, बढ़िया रन की उम्मीद करके चलना। फास्ट बॉलर्स इंपॉर्टेंट रहेंगे, स्पिन शायद उतना काम करके इस मैच में ना जाए, जरूर दो चार विकेट स्पिन को मिल सकते हैं अगर कोई प्लेयर बड़ी हिटिंग करने जाएगा। तो ये चीजें ध्यान में रखिए पिच से रिलेटेड, ठीक है। अभी हम लोग चलेंगे दोस्तों टीम सिलेक्शन पे, किस प्रकार टीम क्रिएट करनी भाई वो देखेंगे। सबसे पहले विकेट कीपिंग सेक्शन, पहली ऑप्शन बटलर, दूसरी रहेंगे यहाँ पे निकोलस पूरन, तीसरे रहेंगे भाई फिलिप सोल्ट, चौथी ऑप्शन जॉनसन चार्ल्स और पांचवी ऑप्शन रहेंगे यहाँ पे से होप। देखो पांच ऑप्शन आपको मिलेगी, अगर विकेट कीपिंग सेक्शन की बात करो, पांचों इंपॉर्टेंट प्लेयर है, पांचों तगड़े प्लेयर है भाई। अब सभी को बैक कर लिया तो बैटिंग सेक्शन से कॉम्प्रोमाइज करना पड़ेगा, या फिर भाई ऑलराउंडर या फिर बॉलिंग सेक्शन के अंदर। अब सभी प्लेयर को तो बैक नहीं करेंगे विकेट कीपिंग सेक्शन से, लेकिन जो इंपॉर्टेंट प्लेयर है उनके साथ में जरूर जाऊंगा। इंपॉर्टेंट प्लेयर में सबसे पहले बटलर आएगा और निकोलस पूरन। देखो ये दो तो आपके लिए टोटली कॉमन पिक्स हैं, ये तो आपका अपोनेंट भी टीम में पिक करके आएगा, ये प्लेयर आपको भी टीम में बैक करके चलने हैं। और लास्ट मैच तो निकोलस पूरन ने क्या बल्लेबाजी करी अगेंस्ट अफगानिस्तान, भाई साहब समथिंग नाइनटी के आसपास कुछ रन इन्होंने करे थे, गजब की पारी थी और तगड़ी फॉर्म में ऑलरेडी दिखा चुके और कितने खतरनाक बल्लेबाज है टी ट्वेंटी मैचेस के वो भी आपको पता होगा। अगर आपने इस सीजन आईपीएल भी देखा होगा आपके सामने वो चीजें क्लियर होंगी। और बटलर तो भाई इनिशियल ओवर के अंदर काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे क्योंकि छह ओवर के पूरे पूरे पावर प्ले का बेनिफिट उठाएंगे। प्लस अगर इंग्लैंड की टीम को मैच को विन करना या फिर एक बढ़िया स्कोर खड़ा करना या फिर टारगेट को चेज करना है, भाई साहब बटलर के बल्ले से रन निकलना काफी इंपॉर्टेंट है, क्योंकि बटलर वो प्लेयर है इंग्लैंड का जो कि भाई हिटिंग भी कर सकता है, जो कि एक रिस्पॉन्सिबिलिटी वाली पारी भी इंग्लैंड इंग्लैंड की जो टीम रहेगी इसके लिए खेल के जा सकता है। तो इंग्लैंड की साइड से Buttler most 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 important player है इस मैच में, और ये दोनों प्लेयर आपके लिए कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की भी सबसे बढ़िया चॉइसेस बनने वाले हैं, ठीक है। उसके बाद में देखो फिलिप सोल्ट बढ़िया प्लेयर है नो डाउट, और एक बैटिंग सरफेस विकेट के ऊपर डेफिनेटली फिलिप सोल्ट जैसे प्लेयर भाई एक अच्छी पारी खेल के जा सकते हैं। और ये तगड़ा हार्ड हिटर प्लेयर है। देखो एक छोर से बटलर थोड़ा सा आपको धीमी बल्लेबाजी करता हुआ भी दिख सकता है, लेकिन फिलिप सोल्ट एक ऐसा प्लेयर है जो कि लगातार आपको एक हार्ड हिटर का रोल प्ले करता हुआ दिखेगा, मतलब लगातार आपको हिटिंग करता हुआ दिखेगा, बड़े रन करने की कोशिश रहेगी। जितनी जल्दी इंग्लैंड की टीम को ये बंदा बढ़िया स्टार्ट दे जाएगा ना, इंग्लैंड भाई साहब फिनिश बहुत बढ़िया करके जाएगी, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है। तो फिलिप सोल्ट मेरे हिसाब से एक बिल्कुल सेफ ऑप्शन है इस मैच में, और स्पेशली मैं इस वजह से रखूंगा क्योंकि एक बैटिंग सरफेस विकेट है, ठीक है। तो यहां से मैं जाऊंगा फिलिप सोल्ट के साथ में। ये तीन प्लेयर आपके लिए काफी इंपॉर्टेंट रहेंगे। उसके बाद में देखो जॉनसन चार्ल्स और यहाँ पे से होप। से होप देखो उतना तेज खेलने वाले प्लेयर नहीं है, सेकंड डाउन के आसपास बल्लेबाजी करेंगे, लेकिन भाई एक इनिंग को बिल्ड करके लेके जरूर जा सकता है ये बंदा, ठीक है। जॉनसन चार्ल्स भाई साहब देखो तीस परसेंट सिलेक्शन में पहली डिफरेंशियल पिक आपको मिल रहा है, क्योंकि नॉर्मली बंदे ट्राई नहीं करेंगे। और अगर आपने मेरी वेस्ट इंडीज और अफगानिस्तान वाले मैच की भी वीडियो देखी होगी, मैंने आपको क्लियर बोला था भाई जॉनसन चार्ल्स के बारे में कि यूनिक ऑप्शन में, यूनिक पिक में, ट्रम्प कार्ड प्लेयर में ट्राई जरूर करना। और लास्ट में चालीस प्लस इन्होंने रन करे अगेंस्ट अफगानिस्तान, अगर आपने ट्राई किया होगा तो डेफिनेटली एक प्लेयर ने आपको अच्छे खासे पॉइंट्स करके दिए होंगे। तो इस मैच में एक बार फिर से बोलूंगा कि आप लोग डिफरेंशियल पिक में ट्राई कर लेना। क्यों करोगे? क्योंकि सामने इंग्लैंड के पेस अटैक देखोगे ना तो काफी पेस उनके पास में, और पेस देखो जॉनसन चार्ल्स जैसे बल्लेबाजों को काफी रास आने वाली है। तो ये एक अच्छा हार्ड हिटर का रोल प्ले करेंगे इनिशियल ओवर में, ये बंदा छह ओवर बल्लेबाजी करके दे जाए भाई आपके ना काम करके निकल जाएगा, ठीक है। तो पहले डिफरेंशियल पिक जो कि आपके लिए रहेंगे Johnson Charles. Shai Hope totally luck base player है, चल भी सकता है, फ्लो भी जा सकता है, वो आपको देखना भाई, आप रखो ना रखो, मैं फिलहाल नहीं रखूंगा, ठीक है। तो ये जो तीन प्लेयर है टोटली आपके लिए सेफ ऑप्शन है। उसके बाद में आएंगे बैटिंग सेक्शन में जॉनी बेयरस्टो, जिन्होंने करी थी लास्ट मैच में वन डाउन बल्लेबाजी, ये भी देखो टी ट्वेंटी का काफी बढ़िया प्लेयर है और लास्ट मैच थोड़े बहुत रन करे इंग्लैंड की टीम के लिए। उसके बाद में ब्रैडन किंग की देखो इस सीजन की जो फॉर्म रही है ना वो थोड़ा सा अप डाउन वाली फॉर्म हमें देखने को मिले, उतने रन निकल नहीं रहे हैं। नॉर्मली ये काफी अच्छे प्लेयर है, तो ब्रैडन किंग या फिर जॉनसन चार्ल्स दोनों में से कोई एक प्लेयर आप लोग इस मैच में एज ए ट्रम्प कार्ड अपनी टीम में जरूर ट्राई करके चलोगे दोस्तों, ये ध्यान में रखिएगा, ठीक है।
नीचे आऊंगा तो देखो Will Jacks को टीम ने लास्ट मैच में बाहर किया था, लेकिन इस मैच में इंग्लैंड की टीम Will Jacks को टीम में वापसी करवा सकती है। क्यों करवा सकती है? क्योंकि भाई तगड़ा हार्ड हिटर बल्लेबाज है और ये जो विकेट है कहीं ना कहीं बल्लेबाजों को हेल्प जरूर करेगा। अब चले ना चले प्लेयर वो एक अलग चीज है, बैटिंग में तो बल्लेबाजों के लिए आपको फुल्ली यहाँ पे देखो पिच के अंदर सपोर्ट देखने को डेफिनेटली मिलने वाला है। तो क्या वहां पे Will Jacks का टीम एंट्री करवाएगी भाई प्लेइंग इलेवन के अंदर, और अगर करवाएगी तो Will Jacks किस प्रकार के परफॉर्मेंस यहाँ पे इंग्लैंड के लिए कर पाएंगे वो भी देखने लायक चीज रहेगी। बाकी है तगड़े हार्ड हिटर प्लेयर और आईपीएल में आरसीबी के लिए दो तीन मैच में क्या लेवल की परफॉर्मेंस दी थी वो भी आपने देखी होगी, ठीक है। तो अगर खेले Will Jacks आप लोग अपनी टीम में बैक कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद में देखो शेरफेन रदरफोर्ड, एक आध मैचेस में मौका मिला जहां पे टीम फंसी हुई थी, वहां पे अच्छी हार्ड हिटिंग ये बंदा करके गया। थोड़ा सा नीचे बल्लेबाजी है, एटलीस्ट फोर्थ या फिफ्थ डाउन पे जाएगा, लेकिन तगड़ा हार्ड हिटर प्लेयर है। और अगर बाई चांस मान लीजिए वेस्ट इंडीज के एक दो विकेट जल्दी गिरते हैं इस मैच में एक बड़ा स्कोर करने के चक्कर में, तो शेरफेन रदरफोर्ड जैसे बल्लेबाजों की बल्लेबाजी भी थोड़ा टाइमली आएगी और टाइमली बल्लेबाजी आएगी तो ये ऐसे प्लेयर है जो कि अच्छी खासी हार्ड हिटिंग करके दे सकते हैं। न्यूजीलैंड के अगेंस्ट ये बंदे ने क्या पारी खेली थी आपने देख लिया होगा, अकेला बंदा डेढ़ सौ के आसपास लेके गया था भाई वेस्ट इंडीज की टीम को, जहां पे शुरुआत वेस्ट इंडीज की काफी खराब हुई थी। तो ध्यान में रखिए, अगर आपको लगता है वेस्ट इंडीज के दो विकेट एटलीस्ट जल्दी गिर सकते हैं पावर प्ले में या फिर छह सात आठ ओवर तक, तो आप लोग यहाँ पे शेरफेन रदरफोर्ड को अपनी टीम में एज ए डिफरेंशियल जरूर से ट्राई कर लेना। रोवमैन पॉवेल भाई कोई भरोसा नहीं इस बंदे का, चले ना चले, टोटली लक बेस्ड प्लेयर है, ये मैं आपको जेन्युइनिटी के साथ में क्लियर कर रहा हूं, ठीक है। हैरी ब्रूक के साथ में मैं इस मैच में डिफरेंशियल जाऊंगा, क्योंकि लास्ट मैच जो इंग्लैंड का दस ओवर का हुआ था ना, वहां पे ब्रूक ने बीस बाईस गेंद में सैंतालीस अड़तालीस रन की पारी खेली। तगड़ा हार्ड हिटर प्लेयर है, जरूर बैक करके चलूंगा। नीचे कुछ खास ऑप्शन नहीं है। उसके बाद में ऑलराउंडर सेक्शन एंड्रे रसल रहेंगे, यहां से नीचे आओगे सैम करने एक बढ़िया विकल्प है। बाकी ऑलराउंडर सेक्शन में देखो मोइन अली की भी ऑप्शन है। मोइन अली देखो बल्लेबाजी में क्या कुछ करके जाएंगे भाई, कोई भरोसा नहीं है इस बंदे का। गेंदबाजी शायद आपको दो तीन ओवर डाल के दे, पूरे चार भी ना करे, वो भी ध्यान में रखिएगा। अगर इंग्लैंड के इनिशियल ओवर में विकेट गिरते हैं, मोइन की बल्लेबाजी आ जाएगी और बल्लेबाजी बैकअप कहीं ना कहीं फिर आपको मिल सकता है, तो उस केस में आप लोग मोइन को ट्राई कर सकते हो। दो तीन ओवर गेंदबाजी में हो सकता है एक विकेट भी निकाल दे, बीस रन भी कर दे, पचास साठ पॉइंट दे जाएगा, बढ़िया काम बन जाएगा। नीचे आओगे रोस्टन चेज को लास्ट मैच टीम ने बाहर कर दिया, लेकिन मेरे हिसाब से खेलने चाहिए क्योंकि अच्छी फॉर्म दिखाई है फिलहाल रिसेंट अगर टी ट्वेंटी मैचेस इनके उठा के देखोगे। उसके बाद में लियाम लिविंगस्टन, देखो एक बैटिंग सरफेस विकेट के ऊपर लिविंगस्टन जैसे प्लेयर भाई एक बड़ा इंपैक्ट छोड़ के जा सकते हैं। अगर इंग्लैंड की टीम को फिनिश बहुत बढ़िया करना है तो लिविंगस्टन जैसे प्लेयर को भाई बल्लेबाजी में अच्छे खासे रन करने पड़ेंगे। डिफरेंशियल प्लेयर रहेगा, स्टार मार के चलना पंद्रह परसेंट सिलेक्शन में, और टीम देखो हार्ड हिटर के रूप में इनको कहीं ना कहीं बल्लेबाजी में ऊपर प्रमोशन भी दे सकती है, ये भी आप लोग ध्यान में रखिए। तो पंद्रह परसेंट सिलेक्शन के अंदर आपको लियाम लिविंगस्टन एक अच्छी डिफरेंशियल पिक यहाँ पे मिल जाएंगे। मैं फिलहाल एक बार आऊंगा, देखो सैम करन को रखना चाहो रख लो, फिलहाल एक बार मैं चलूंगा भाई बॉलिंग सेक्शन के अंदर। आदिल रशीद को ट्राई कर सकते हो, सामने इंग्लैंड की सॉरी जो वेस्ट इंडीज की टीम है देखो वो स्पिन को बढ़िया खेल सकती है। लास्ट मैच अफगानिस्तान की टीम के सामने कितने क्वालिटी स्पिन गेंदबाज से, राशिद की बात हो, नाबी की बात हो, या फिर बात हो भाई देखो वहां पे नूर अहमद जैसे प्लेयर की, उनके सामने भी वेस्ट इंडीज अच्छा बल्लेबाजी करके गई है। तो मुझे नहीं लगता कि आदिल रशीद कहीं ना कहीं इस मैच में उतना इंपैक्ट शायद छोड़ पाए, तो मैं फिलहाल इनको टीम में बैक नहीं करूंगा। अगर आपको रखना है सेफली खेलोगे सिक्सटी नाइन परसेंट सिलेक्शन के साथ में आप लोग अपनी टीम में जा सकते हो। मेरे लॉजिक के अकॉर्डिंग दोस्तों मैं इनको फिलहाल टीम में नहीं रखूंगा। देखो एक विकेट से कोई ज्यादा फर्क नहीं पड़ता, ठीक है।
दो विकेट बहुत बड़ा रोल प्ले करती है। एक विकेट तो यार एक प्लेयर ने मान लीजिए पंद्रह रन भी कर दिए तो एक विकेट के पॉइंट तो वो एक बल्लेबाज भी देके आपको चला जाएगा, तो क्या फायदा फिर उस गेंदबाज को पिक करके। अगर दो विकेट मिलते तो कहीं ना कहीं वो एक एक्स्ट्रा विकेट मिलता है ना, वो आपके लिए गेम चेंजिंग हो सकता है। नीचे आओगे तो देखो अकील हुसैन ने बढ़िया गेंदबाजी करी है स्पिन डिपार्टमेंट के अंदर। उसके बाद में एल्जेरे जोसेफ ने ठीक ठाक गेंदबाजी करवाई है। जोफ्रा आर्चर मेरे फेवरेट रहेंगे इस मैच में। गुदाकेश मोती के बारे में लास्ट मैच के वीडियो में भी आपको बोला था और जब मैंने आपको फाइनल टीम दी थी टेलीग्राम पे, वहां पे भी हमने देखो मोती को अपनी टीम में बैक किया था भाई, और मोती ने देखो दो विकेट वहां पे भी निकाल दिए थे, ठीक है। तो काफी बढ़िया गेंदबाज है, स्पिन डिपार्टमेंट के अंदर आपको मिल जाएगा। जॉर्डन देखो अगर पहले गेंदबाजी कर रही है ना इंग्लैंड की टीम, फिर इनके ऊपर स्टार मार लेना सत्रह परसेंट सिलेक्शन में अच्छी यूनिक ऑप्शन है, क्योंकि भाई स्लोअर वंस का ये ना यहाँ पे जॉर्डन अच्छा खासा यूज कर सकता है, ये ध्यान में रखिए, और वो कहीं ना कहीं आपके लिए प्लस पॉइंट जा सकता है फर्स्ट गेंदबाजी में, खासकर सेकंड में तो छोड़ भी सकते हो। उसके बाद में नीचे आओगे रीस टोपले यार काफी बढ़िया गेंदबाज, अगर इनिशियल ओवर में विकेट चाहिए ना इंग्लैंड की टीम को तो टोपली जैसे प्लेयर को अच्छी परफॉर्मेंस करनी पड़ेगी मेनली भाई इनिशियल ओवर में, क्योंकि डेथ के गेंदबाज इनके पास में ऑलरेडी है भाई, चाहे वो बात हो जोफ्रा आर्चर की, क्रिस जॉर्डन की, ये डाल देंगे डेथ में गेंदबाजी, कोई दिक्कत नहीं है। इनिशियल ओवर में रीस टोपले को अच्छी खासी गेंदबाजी करवानी पड़ेगी। ओबेड मकोई लास्ट मैच अच्छी गेंदबाजी करवा के गए, तीन विकेट इन्होंने लिए, लेकिन यहाँ पे सामने देखोगे भाई उतनी प्रेशर वाली टीम नहीं है, इंग्लैंड की टीम है। अफगानिस्तान फिर भी थोड़ा प्रेशर में थी, उतने खास बल्लेबाज नीचे थे नहीं, लेकिन यहाँ पे इंग्लैंड के पास में बढ़िया गेंद सॉरी जो बल्लेबाजी है वो आपको दिखेगी। तो मकोई जैसे प्लेयर मुझे लगता नहीं है कि उतना कुछ खास इंपैक्ट छोड़ सकते, तो मेरे लॉजिक के अकॉर्डिंग मैं फिलहाल इनको नहीं रखूंगा। नीचे आओगे तो दोस्तों कुछ खास ऑप्शंस नहीं है। देखो नो प्लेयर आपकी टीम में आ चुके हैं, सेफली आपको बता दिया आदिल रशीद आपके लिए एक अच्छा विकल्प है, ले सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं देखो यहाँ से दो डिफरेंशियल पिक्स अपनी टीम में बैक करूंगा, ब्रैडन किंग के साथ में जाऊं या फिर जाऊं यहाँ से देखो जॉनसन चार्ल्स के साथ में, वो भाई एक अलग चीज है, दोनों में से कोई एक ओपनर आपके लिए डिफरेंशियल रहेगा, कोई से को भी आप लोग ट्राई कर लो, ठीक है। जोनी बेस्टो के साथ में मैं यहां से जा सकता हूं। अब मैं देखो यहां से फिलहाल बैक करता हूं जॉनसन चार्ल्स को, तो मेरी जो ग्यारह प्लेयर की टीम है वो फिलहाल क्रिएट हो चुकी दोस्तों, जो कि मैं आपको एक बार यहां से दिखा देता हूं। आप लोग देख पाओगे मेरी टीम में ग्यारह प्लेयर ऑलरेडी आ चुके हैं। थोड़ा मैंने ज्यादा फोकस कर रखा है बैटिंग सेक्शन पे, आप लोग देख पाओगे, क्योंकि भाई ये बैटिंग पैराडाइज विकेट रहेगा, अच्छा खासा विकेट है, रन्स बनने की उम्मीद रहेगी। खराब क्रिकेट खेल के जाए प्लेयर फिर तो भाई कुछ नहीं कर सकते उनका, लेकिन पिछले तीन चार मैच उठा के देखोगे अच्छे खासे रन इस वेन्यू पे बने हैं, ठीक है। तो बैटिंग सरफेस विकेट है, बैटर्स को ज्यादा मैंने फेवर कर दिया। यहां से देखोगे कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी में बहुत बढ़िया बढ़िया ऑप्शन है बॉस, किसी को भी ट्राई कर लो। आपके पास में बटलर है, आपके पास में निकोलस पूरन रहेंगे, यहां से भैया आंद्रे रसल है, तीन तो सबसे टॉप क्वालिटी ऑप्शन है, सबसे हाई सिलेक्शन में यही तीनों प्लेयर रहेंगे कैप्टनसी और वाइस कैप्टनसी की चॉइस के अंदर। अगर आपको चीजें यूनिक ट्राई करनी है तो आपके पास में ऑप्शन आएगी, यहां से देखो आप लोग फिलिप सोल्ट को ट्राई कर सकते हो, जोफ्रा आर्चर को आप लोग ट्राई कर सकते हो, हैरी ब्रुक मेरे अकॉर्डिंग एक अच्छा डिफरेंशियल हो सकते हैं इस मैच में कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के लिए, थोड़ा सा रिस्की रहेंगे बट अगर आपको यूनिक ट्राई करना है तो आप लोग इनको ट्राई कर सकते हो, ठीक है। ये तीन प्लेयर मैं अपने लिए थोड़ा सा डिफरेंशियल चॉइसेस में रखूंगा, ठीक है। लास्ट मैच मेरी टीम में वाइस कैप्टनसी पे थे निकोलस पूरन, आपको बता दूं जो मैंने आपको टीम शेयर करी थी टेलीग्राम पे अफगानिस्तान और वेस्ट इंडीज वाले मैच की, उसके अंदर अट्ठानवे रन के समथिंग कुछ पारी इन्होंने खेली थी, तो ध्यान में रखिएगा एक अच्छे प्लेयर है। तो ये दोस्तों कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन रहेगी। अभी भी देखो एक से दो आपके पास में अच्छी ऑप्शन अवेलेबल है, यहां से आप लोग जी मोती को टीम में बैक कर सकते हो अकील हुसैन की जगह पे।
आपके पास में से होप एक अच्छा विकल्प हो सकते हैं, ब्रैडन किंग को ट्राई कर सकते हो, ठीक है। तो अभी भी तीन चार ऑप्शंस आपके पास में अवेलेबल है जिनको आप लोग एज ए डिफरेंशियल अगर टीम में बैक करना चाहो तो करके चल सकते हो। ये मेरी ग्यारह प्लेयर की डेमो टीम मान के चलिएगा। अगर आफ्टर टॉस एक दो चेंजेस करने पड़ेंगे Telegram Channel पर मैं आपको अपडेट कर दूंगा दोस्तों, कमेंट सेक्शन में लिंक है, आप लोग ज्वाइन जरूर से कर लेना। उम्मीद करता हूँ कि वीडियो आपने कंप्लीट वॉच किया होगा भाई, पसंद आया हो तो यार वीडियो को लाइक जरूर से कर देना, चैनल को भी सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को भी ऑन कर लेना, आने वाले किसी भी मैच के वीडियोज आपको मिस नहीं करनी। मिलते हैं दोस्तों अगले मैच के वीडियो में। उम्मीद करता हूं कि आप लोग इस मैच में एक बढ़िया टीम सिलेक्शन करोगे और आपकी टीम अच्छा परफॉर्म जरूर करेगी।